Welcome back to C K kitchen. आज हम बना रहे हैं इंस्टेंट कच्चे आम का अचार माँ की रसोई में माँ के ऑथेंटिक स्टाइल से। इस अचार को आप साथ ही साथ कंज्यूम कर सकते हैं। सबसे पहले हम तीन से चार kacchi ambi को स्लाइस कट कर लेंगे। आप चाहें तो डाइस और क्यूब शेप में भी कट कर सकते हैं। अब हम अचार के मसाले के लिए फोर टेबलस्पून सौंफ डालेंगे, थ्री टेबलस्पून कलौंजी, टू टेबलस्पून मेथी दाना, टू टेबलस्पून जीरा, थ्री टेबलस्पून राई डालकर कोर्सली ग्राइंड कर लेंगे। मसाले को प्रॉपर पाउडर फॉर्म में नहीं लेकर आना है, दरदरा ही पीसना है। अब हम एक कढ़ाई में एक कप सरसों का तेल फ्यूम्स आने तक अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब हम हाफ बाउल ऑयल ट्रांसफ़र करेंगे और गैस को बंद कर देंगे। अब हम बचे हुए तेल में हाफ टी स्पून हींग, वन टेबलस्पून हल्दी, वन टेबलस्पून कश्मीरी लाल देगी मिर्च, वन टेबलस्पून क्रश्ड धनिया पाउडर डालकर अच्छे से भून लेंगे। गैस हम बंद कर देंगे ताकि हमारे मसाले जले नहीं। जैसे ही मसालों में से एरोमा आने लग जाए, हम अपने ग्राइंड किए हुए मसाले भी डाल देंगे। अब हम अपने मसाले को ठंडा होने के लिए रखेंगे। जैसे ही हमारा मसाला ठंडा हो जाए, हम अपनी अम्बियों को मसाले में डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसे ही हमारा मसाला कोल्ड हो जाए, अचार में टू टेबलस्पून नमक डालेंगे। अचार में नमक की मात्रा ज़्यादा पड़ती है और इसे जार में ट्रांसफ़र करेंगे। जार में ट्रांसफ़र करने के बाद हम अपना ठंडा किया तेल डाल देंगे और दो से तीन घंटे बाद हम अचार को कंज्यूम कर सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Till then stay tuned, stay connected.